हेलो दोस्तों, Bhagwan Shiv की पूजा करते वक्त उन पर bhang v dhatura kyon chadhaya jata hai, यह सवाल हम सबके मन में आता है। इस बारे में शायद ही कोई जानता हो, तो आज हम इसके बारे में जानेंगे। देवों के देव महादेव shiv ji ko bhang, dhatura, बेलपत्र और जल अर्पित किया जाता है। Shiv ji की पूजा के लिए इन चीज़ों का होना अनिवार्य है। कहते हैं कि Bhagwan Shiv को savan का Mahina बहुत पसंद है। Shiv ji की पूजा करने से रुके हुए सभी काम पूरे हो जाते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि Bhagwan Shiv को आखिर bhang और dhatura kyon chadhaya jata hai, तो चलिए जानते हैं। एक छोटा जल से एक लोटा जल से प्रसन्न होने वाले Bhagwan Shiv के shivling पर bhang और dhatura kyon chadhaya jata hai. Shiv पुराण के अनुसार shivling पर bhang dhatura chadhane की खास कथा है। कहते हैं कि सागर मंथन के दौरान जब समुद्र से कई सारी वस्तुएं निकली, तब देवों और राक्षसों में आपस में बांट लिया। समुद्र मंथन में विष का प्याला भी निकला था, जिसे किसी ने नहीं ग्रहण किया। उस वक्त देव और दानव Bhagwan Shiv के पास वो प्याला लेकर गए थे। ऐसे में Bhagwan Shiv ने उस विष के प्याले को पी लिया। Shiv ji ने सृष्टि की रक्षा करने के लिए उस विष को अपने गले में उतार लिया था। विष के प्याले को धारण करने के बाद shiv ji अचेत हो गए थे। उस वक्त सभी देव व दानव चिंतित हो गए थे। ऐसे में विष के प्रभाव को कम करने के लिए सभी ने shiv ji के सिर पर bhang v dhatura रख दिया था। तब तब से shivling पर bhang और dhatura chadhaya jata hai. गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank.